किसानों के लिए लाभदायक बजट। हमारे देश में हरित क्रांति को सफल बनाने में नई नई किस्मों के बीजों का योगदान रहा। वहीं रासायनिक उर्वरकों ने खाद्यान्न उत्पादन को बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिससे आज हम खाद्यान्न मामले में आत्मनिर्भर हैं। वर्तमान आम बजट 2018 किसान कल्याण के लिए समर्पित रहा। किसानों को इस आम बजट के बारे में जानकारी देते हुए फर्टिलाइजर एसोसिएशन ऑफ इंडिया के महानिदेशक सतीश चंद्रा ने बताया।
1918 के बजट की अगर हम बात करें तो इस बजट में ये देखने के लिए है कि ये बजट किसानों के हित को रखते हुए इसमें बहुत बहुत नई स्कीम्स की गई हैं। अगर हम फर्टिलाइज़र से शुरू करें और फर्टिलाइज़र एसोसिएशन ऑफ इंडिया की तरफ से मैं ये कहना चाहूँगा कि देखिए यूरिया के जो दाम हैं सरकार ने बहुत कम रखे हैं, कई सालों से इनको बढ़ाया नहीं गया। जो सब्सिडी किसानों के लिए इस बजट में रखी गई है वो सत्तर हज़ार करोड़ है, ताकि जितने फर्टिलाइज़र हैं किसानों को उनकी लागत से कम में मिल सकें। इसके अलावा अगर हम एग्रीकल्चर की और जो मिनिस्ट्री की स्कीम्स हैं या इरिगेशन की स्कीम्स हैं उनकी तरफ देखें तो सबसे इम्पोर्टेंट जो एक सरकार ने जो घोषणा की है, जो कि जो किसान हैं उनको जो समर्थन मूल्य मिलेगा, जिसको हम एम एस पी कहते हैं, वो कम से कम 50 परसेंट उनकी जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है उससे ज़्यादा मिलेगा। ये एक बहुत महत्वपूर्ण घोषणा सरकार ने की है। इसी तरह और बहुत सारी स्कीम्स हैं जिसके तहत किसानों को जो अपनी वो पैदावार करते हैं उसका उसको अच्छा मूल्य मिलना चाहिए, उसको ध्यान में रखते हुए सरकार ने कई स्कीम्स बनाई हैं। मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग ले लें, उनका जो बजट है उसको डबल कर दिया गया है, इरिगेशन में किया गया है, इंश्योरेंस में किया गया है, इसी तरह हॉर्टिकल्चर के हब्स वगैरह बनाए गए हैं, ई मार्केट्स का इसके अंदर ज़िक्र है। सबसे जो महत्वपूर्ण बात रहेगी, ये जो इतनी अच्छी स्कीम्स बनाई हैं इसका जो इम्प्लीमेंटेशन है वो स्टेट्स के थ्रू होगा, तो जो इम्प्लीमेंटेशन अगर वो इफ़ेक्टिव हो जाता है तो इस बजट से किसानों को काफ़ी राहत मिल सकती है।